Hair loss को मैंने बहुत क्लोजली एक्सपीरियंस किया है और उसकी अलग अलग स्टेजेस से निकला हूँ। बहुत से ऐसे एक्शंस हैं जो मैंने खुद लिए हैं, तभी बाल जो ऐसे हो गए थे अब ऐसे हो गए हैं। ये सारा कुछ जो भी हम इस वीडियो में बात करेंगे अपने खुद के तजुर्बे के ऊपर बात करेंगे। कुछ ऐसे चीज़ें जो मैं सारे इस वीडियो में बताऊंगा वो मैंने खुद भी ट्राई की हैं और उनके ऊपर मेरी फीडबैक क्या है। तो मैं आपका यार दोस्त ऋषि अरोड़ा, यह है बी कैंट। करिए फिर शुरुआत, चलो फिर। hair loss का पहला सोल्यूशन जो काम भी करता है वो है मिनोक्सिडिल। लेकिन अब मिनोक्सिडिल होता क्या है? मिनोक्सिडिल एक तरह का लिक्विड होता है, हालांकि ये फोम के रूप में भी आता है जो हम अपनी स्कैल्प के ऊपर स्प्रे करते हैं। लेकिन अब मिनोक्सिडिल काम कैसे करता है? ये मिनोक्सिडिल ट्रीटमेंट जो हमारी मेल पैटर्न बॉल्डनेस होती है उसको सही करने के लिए, अगर आपको hair loss हो रहा है और उसको भी कम करने के लिए काफ़ी यूज़ में लाया जाता है। मैंने भी यूज़ किया था। जब हम अपनी स्कैल्प पे मिनोक्सिडिल लगाना शुरू करते हैं तो वो अपना काम करना तो शुरू कर ही देता है, लेकिन जो उसके जो उसके रियल नोटिसेबल जो रिजल्ट होते हैं वो इतनी जल्दी नहीं दिखते, वो दिखने में काफ़ी महीने भी लग सकते हैं। लेकिन ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो मिनोक्सिडिल ट्रीटमेंट है वो एक पूरे साइकिल में काम करता है, हेयर ग्रोथ की साइकिल के हिसाब से। वो कैसे? जो हमारे बाल होते हैं उनका एक प्रॉपर ग्रोथ साइकिल होता है, जिसमें जो पहली स्टेज होती है उसे कहते हैं टेलोजेन, जो दूसरी स्टेज होती है उसे कहते हैं एनाजेन, और जो तीसरी स्टेज होती है उसे कहते हैं सटाजेन। जो हमारी टेलोजेन स्टेज होती है उसमें जो हमारे बाल होते हैं वो रेस्टिंग फेस में होते हैं, यानी कि उनमें कोई अभी ग्रोथ नहीं हो रही होती। जो हमारी एनाजेन फेस है उसमें हमारे जो बाल होते हैं वो एक एक्टिव ग्रोथ फेस में होते हैं, और जो सेटाजन फेज होता है उसमें जो हमारा बाल जब वो एनाजन स्टेज को कंप्लीट कर लेता है तो वो टूट के गिर जाता है। लेकिन इस ग्रोथ साइकिल के हिसाब से मिनोक्सिडिल कैसे काम करती है? जब हम मिनोक्सिडिल लगाना शुरू करते हैं तो वो क्या करती है कि जो हमारा टेलोजन स्टेज होता है उसका जो टाइम पीरियड होता है उसको कम कर देती है, यानी कि जो हमारे फॉलिकल्स होते हैं, जो हमारी बाल की जड़ होती है वो रेस्टिंग फेस में कम रहती है, ठीक है। और जो हमारा एनाजन स्टेज होती है जिसमें बाल हमारा एक्टिव ग्रोथ में रहता है उस स्टेज को बढ़ा देती है, जिससे क्या होता है कि ऑब्वियस है hair loss कम हो जाता है और जो बाल तुम्हारे रेस्टिंग फेस में पड़े हुए हैं वो भी उनकी वो स्टेज भी कम हो जाती है और वो एक्टिव ग्रोथ में जल्दी आते हैं। अब क्या मिनोक्सिडिल मैंने लगाई थी? यस, मिनोक्सिडिल मुझे डॉक्टर्स ने रिकमेंड की थी। जब मेरा हेयर ट्रांसप्लांट हुआ था उसके बाद मुझे डॉक्टर्स ने रिकमेंड किया था कि वो एक पूरा एक आपको प्रोसीजर देते हैं कि आपको इतने दिनों के बाद मिनोक्सिडिल लगाना शुरू करनी है। तो मिनोक्सिडिल मैंने खुद अपने बालों अपनी स्कैल्प के ऊपर लगाई हुई है and I have seen the results. लेकिन जो मुझे इसका साइड इफेक्ट आया था वो ये आया था कि डैंड्रफ बहुत ज़्यादा हो जाता है, इसमें स्कैल्प के ऊपर इचीनेस भी होती है, डैंड्रफ भी होता है। ये मुझे पर्सनल जो मेरे को इसके साइड इफेक्ट्स आए थे। बाकी मिनोक्सिडिल यूज़ करने से पहले आप एक अच्छे डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें, बिना डॉक्टर की सलाह से मिनोक्सिडिल यूज़ मत करें। सेकंड hair loss solution जो सच में काम करता है वो है हमारा पी आर पी, जिसकी फुल फॉर्म है प्लेटेड रिच प्लाज्मा। इसमें क्या होता है, इसमें हमारे आर्म्स के थ्रू या कहीं भी, वैसे ज़्यादातर आर्म्स से ही हमारा ब्लड निकालते हैं, आर्म से हमारा ब्लड निकाल के उसकी जो लेयर्स होती हैं अंदर प्लाज्मा की, उनको एक किसी अपने मेडिकल तरीके से अलग किया जाता है, जिसमें हमारे जो हमारे प्लेटेड रिच प्लाज्मा होते हैं वो अलग हो जाते हैं। Then जो हमारे प्लेटेड रिच प्लाज्मा होते हैं उनको हमारी स्कैल्प में इंजेक्ट किया जाता है डायरेक्टली टीके के साथ। अब ये ट्रीटमेंट मैंने करवाया है, यस ये ट्रीटमेंट भी मैंने करवाया हुआ है, तीन सिटिंग्स ली हैं। ये एक सिटिंग में इतना ज़्यादा बेनिफिशियल नहीं होता है, मिनिमम आपको तीन या पाँच सिटिंग्स लेनी ही पड़ती हैं तब इसके रिजल्ट्स दिखते हैं। बेसिकली होता क्या है कि प्लेटेड रिच प्लाज्मा जो हेयर ग्रोथ रुकी होती है उस हेयर ग्रोथ को एक्टिव करते हैं, और ऑब्वियस है कि जहाँ पे हेयर ग्रोथ चाहिए वहाँ पे हमारा ब्लड फ्लो को बढ़ाते हैं और वहाँ पर ज़रूरी जो हमारे न्यूट्रिशंस चाहिए होते हैं वो पहुँचाते हैं, और ये चीज़ भी काम करती है। I have personally felt it. Next solution hair loss का जो सच में काम करता है और इंस्टेंटली काम करता है वो है हमारा हेयर वीविंग। हेयर वीविंग में क्या होता है कि जहाँ पे हमारा एक प्रॉपर जो मेल पैटर्न बाल्डनेस होती है वहाँ पे हमें नीचे से बिल्कुल ज़ीरो नंबर मशीन लगा के पहले तो बिल्कुल गंजा कर देते हैं, जो ये हमारी साइड्स होती हैं सिर्फ यहाँ पे बाल रहने देते हैं, ठीक है। उसके बाद एक पैच लगाया जाता है हमारे उस एरिया के ऊपर, जिसे कुछ मेडिकल ग्लूज होती हैं उनके साथ, और वो टेप होती है मेडिकल टर्म्स में, उनके साथ यहाँ पे पैच को चिपकाया जाता है। हालांकि वो जो ग्लू होती है, जो वो टेप होती है, वो बहुत स्ट्रॉन्ग होती है। ये नहीं कि आप बाइक चला रहे हो तो वो उड़ जाएगी, या फिर कोई तेज़ आंधी आई तूफान आई तो उड़ जाएगी, और या फिर तुम हल्की फुल्की अपने भाई के साथ लड़ाई कर रहे हो, बहन के साथ लड़ाई कर रहे हो, या खींच दिया तो वो निकल जाएगी, ऐसा नहीं होता। हाँ, उसकी एक लाइफ होती है। जैसे हमें गाड़ी की सर्विस करवानी पड़ती है, वैसे हमें उसी की हर महीने सर्विस करवानी पड़ती है, जिसमें वो टेप जो नीचे होती है वो हर महीने चेंज होती है, और जो आपने वो पैच लगाया होता है उसकी भी लाइफ होती है। वो डिपेंड करता है कि आपने किस क्वालिटी का पैच लगाया है। जितनी नेचुरल क्वालिटी का पैच लगाया होगा, कहने का क्या मतलब है कि जितनी पैच की आपकी नेचुरल लुक आएगी वो एक्सपेंसिव भी होगा और उसकी लाइफ कम होगी। जो पैच जिसकी थोड़ी कम नेचुरल लुक होगी वो सस्ता होगा, उसकी लाइफ ज़्यादा होगी। हमारे बहुत से बॉलीवुड सेलिब्रिटीज़ ने भी हेयर वीविंग करवाई हुई है। अब हेयर वीविंग मैंने भी करवाई थी, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा हेयर वीविंग। वेल, अगर आप यंग एज में हो तो मैं आपको हेयर वीविंग बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा। मैंने ये गलती की है और वो गलती कहीं ना कहीं मैं पछताता भी हूँ, बट मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा। हेयर वीविंग तभी ही करवाओ जब आपका सोल्यूशन, जो मैं अगला सोल्यूशन बताऊंगा, उसमें ना निकले। अगर आपकी यंग एज है, hair weaving is big no, क्योंकि हेयर वीविंग क्या करती है, जब वो हमारा पैच लगा देती है तो जो हमारे नेचुरल जो हमारे नेचुरल फॉलिकल हैं हेयर के, वहाँ तक ऑक्सीजन नहीं पहुँचती। एक तो हमारे ऑलरेडी hair loss हो रहा होता है, वहाँ तक ऑक्सीजन नहीं पहुँच रही, वहाँ तक ब्लड नहीं पहुँच रहा सही मात्रा में, तो क्या होता है कि हेयर थिनिंग बहुत ज़्यादा होनी शुरू हो जाती है। अब फॉर एग्जाम्पल इन फ्यूचर आप हेयर ट्रांसप्लांट करवाना चाहोगे, कि अभी आपका बजट नहीं है हेयर ट्रांसप्लांट के लिए, लेकिन इन फ्यूचर अगर आप करवाना चाहते हो तो वो आपको हेयर ट्रांसप्लांट में बड़ी मुश्किल आएगी, क्योंकि आपके जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग हेयर्स हैं उनकी जो थिकनेस है वो कम हो चुकी है, वो थिन हो चुके हैं। hair loss का सोल्यूशन है हेयर वीविंग, लेकिन अल्टीमेट लास्ट सोल्यूशन है। और उसमें क्या होता है, कहीं ना कहीं यार तुम्हें कॉन्फिडेंस नहीं आता, बीइंग फ्रैंकली तुम्हें डर रहता है यार यारों दोस्तों का ना पता चल जाए या फिर किसी को पता ना चल जाए, जबकि गर्लफ्रेंड अगर आपने उसको नहीं बताया हो उसको ना पता चल जाए, तो ऐसे जो इश्यूज होते हैं वो भी आते हैं। अगला हेयर सोल्यूशन जो मैं पर्सनली रिकमेंड करता हूँ लेकिन डॉक्टर की सलाह के बाद ही, वो है हमारा हेयर ट्रांसप्लांट। अगर आपने डॉक्टर की सलाह से मिनोक्सिडिल लगा ली, आपने पी आर पी की भी डॉक्टर से सलाह ले ली, लेकिन अगर आपका डॉक्टर है जो आपको रिकमेंड कर रहा है कि हेयर ट्रांसप्लांट करवाओ, तो आप कंफ्यूज मत हो, क्योंकि हेयर ट्रांसप्लांट अब इतना ज़्यादा एडवांस्ड हो चुका हुआ है। रिजल्ट्स आप देख ही रहे हैं कि मैंने भी at the end hair transplant ही करवाया। हेयर ट्रांसप्लांट में क्या होता है कि जो हमारा ये वाला एरिया होता है जिसे डोनर एरिया कहते हैं, यहाँ से हमारी ऐसी रूट्स को निकाला जाता है जो फॉल आउट नहीं होती और उन्हें हमारे जहाँ पे हमारा hair loss हो रहा होता है वहाँ पे हमारा प्लांट किया जाता है। और फिर प्लांट करने के बाद जो हेयर ग्रोथ होती है वो उसके नेचुरल साइकिल के हिसाब से ही होती है। आपको बहुत ज़्यादा केयर करनी पड़ती है, जो आपको आपके डॉक्टर्स बताएंगे, एक प्रॉपर रिटन डॉक्यूमेंट होता है। आपको डाइट लेनी पड़ती है, वो डाइट भी आपको मेंटेन करनी पड़ती है। जो भी आपके आपके डॉक्टर ने बताया है, जिस हिसाब से केयर करनी है, जिस हिसाब से डाइट लेनी है, अगर आप बिल्कुल वैसे ही करते हो और अच्छे डॉक्टर की सलाह से करते हो, then hair transplant में जो रिजल्ट्स हैं वो ऑलमोस्ट निन्यानवे परसेंट अच्छे मिलते ही मिलते हैं। हेयर ट्रांसप्लांट के बाद मैंने बहुत ज़्यादा केयर किया है, इसीलिए बहुत से मैसेजेस आते हैं, कमेंट्स आते हैं कि भाई आपकी ग्रोथ इतनी अच्छी कैसे हुई है, जस्ट because कि मैंने केयर बहुत ज़्यादा की है, मैंने डाइट को बहुत अच्छी तरह से मेंटेन किया था। तो जो आपको आपका डॉक्टर बोलेगा, ठीक है, उसको बातों को इग्नोर मत करना। वो कहते हैं कि अपनी गूगल सर्च को ना डॉक्टर की डिग्री से कंपेयर मत करना, कंफ्यूज मत करना, डॉक्टर की सुनना, गूगल सर्च की नहीं। अगला hair loss सोल्यूशन जो काम करता है वो वो इंस्टेंटली काम करता है, लेकिन उन्हीं के लिए ही ये काम करेगा जिनकी हल्की सी लाइक हल्की सी hair loss हो रहा है और वो किसी पार्टी पे जाना चाहते हैं और दिखाना चाहते हैं कि हाँ मेरी डेंसिटी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, वो है हमारे हेयर फाइबर। हेयर फाइबर एक इंस्टेंट सोल्यूशन है, लेकिन ये सिर्फ पार्टी में ही, जब आप किसी पार्टी में जाना है, किसी मीटिंग में जाना है, डेट पे जाना है, तभी ही इस्तेमाल करो। ये पता नहीं चलता जो आपका हेयर नेचुरल हेयर कलर है उसके हिसाब से आपको हेयर फाइबर मिल जाते हैं ऑनलाइन। आपको क्या करना है कि अपने बाल सेट करके उसके बाद जैसे हम नॉर्मली स्प्रे करते हैं हेयर फाइबर्स को वहां पे स्प्रे कर लो, वो इंस्टेंटली आपकी स्कैल्प को जहां पे hair loss है वहां पे भरा भरा दिखाते हैं। और ये हमारे वाटर प्रूफ भी होते हैं, स्वेट प्रूफ भी होते हैं और विंड प्रूफ भी होते हैं अगर आप अच्छी क्वालिटी का लेते हो। हालांकि महंगे आते हैं, जो एक बॉटल है वो हमारी दो हज़ार के आसपास आती है, लेकिन फिर भी वर्थ होती है because इसे हम कभी कभी ही यूज़ करेंगे, किसी पार्टी में यूज़ करेंगे, किसी इंपॉर्टेंट इवेंट के लिए यूज़ करेंगे, तो एक बॉटल काफ़ी टाइम तक चल जाती है। तो ये थे top five hair loss solution जो सच में काम करते हैं। वीडियो पसंद आई like comment share and subscribe. This is your आपका यार दोस्त ऋषि अरोड़ा साइनिंग ऑफ। मिलते हैं अगली वीडियो।